और एक बार मैं फिर से आ गया हूँ डानकुनी बजाज पे और यहाँ पे मैं जिस बाइक का रिव्यू करने वाला हूँ वो मैं आपको अंदर चल के दिखाऊंगा। तो चलिए मेरे साथ और देखिए आज कौन सा बाइक का रिव्यू है। Here is the new model of Bajaj CT hundred and ten X. Indian two wheeler market में ऐसा बहुत सारा बाइक आपको मिलेगा जो आपको अच्छा खासा माइलेज दे देती है, बट उसका प्राइस भी थोड़ा सा हाई रहता है, मतलब वन लाख के आसपास। बट इस बाइक में आपको 80 से 90 किलोमीटर तक माइलेज मिल जाएगा और इसका प्राइस भी बहुत कम है, ओनली सेवेंटी थाउजेंड प्राइस है इन वेस्ट बंगाल हुगली में। और एक सिंपल बेसिक सा मीटर कंसोल आपको इस बाइक पे मिलेगा जो आपका डेली टू डेली राइड के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको मीटर कंसोल का डिटेल्स दूंगा, then मैं आपको इंजन के बारे में बताऊंगा। न्यूट्रल का सिग्नल, उसके नीचे इंजन मैलफंक्शन लाइट और उसके ऊपर आपको मिलेगा ऑयल कंजप्शन का पूरा डिटेल्स। स्पीडोमीटर आपको लेफ्ट साइड में मिलता है पूरा ही एनालॉग स्टाइल में, एक रेट्रो स्टाइल में, और आपको मिडिल में मिलता है टोटल किलोमीटर। 115 सीसी का बाइक है, बट इस बाइक में आपको 10.5 लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलता है जो आपको अच्छा खासा माइलेज कवरेज दे देगा। और एक प्रीमियम सा कलर और अच्छा खासा ग्राफिक्स भी आपको मिल जाता है इस बाइक पे। इस बाइक पे आपको 115 सीसी का four stroke single cylinder DTSI engine मिलता है जो 8.6 bhp आपको पावर देगा 7000 का आरपीएम पे और 9.81 न्यूटन मीटर टॉर्क है 5000 आरपीएम पे। ये देखिए ऑयल रिजर्वमेंट का सेक्शन यहाँ पे है, मतलब इस बाइक पे आपको एफआई इंजन नहीं मिलेगा, इलेक्ट्रिक कार्बोरेटर इंजन इस बाइक पे आपको मिलता है। Four speed down shift gear box आपको इस बाइक पे मिलता है और इस बाइक पे वेट मल्टीप्लेट क्लच दिया गया है जो इस बाइक का गियर शिफ्टिंग को और भी ज़्यादा ईजी कर देता है। दोनों गार्ड आपको इस बाइक पे मिल जाता है, पहला गार्ड यहाँ पे है और दूसरा गार्ड कैटालिटिक कन्वर्टर को कवर करता हुआ पूरा ही फ्रंट का इंजन कवर किया है। तो चलिए आप देख लेते हैं कौन सा सस्पेंशन इस बाइक पे दिया गया है। फ्रंट पे आपको hydraulic telescopic 125 mm travel suspension मिलता है और रियर में spring in spring S N S suspension मिलता है। फ्रंट पे आपको खूबसूरत सा एलॉय व्हील्स मिलता है फाइव रिम के साथ, जो देखने में इस बाइक का लुक्स को और भी ज़्यादा इन्हेंस कर देता है और ये पूरा मैट फिनिशिंग कलर में आपको मिलेगा। फ्रंट और रियर दोनों में ही आपको ड्रम ब्रेक मिलेगा। इस बाइक का मेन हेडलाइट आपको बल्ब पे मिलता है, बट इसका डीआरएल्स आपको एलईडी पे मिलेगा। इस बाइक पे आपको एयरकूल कूलिंग सिस्टम मिलता है और कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम इस बाइक पे दिया गया है। 810 mm का सीट हाइट आपको इस बाइक पे मिलता है, तो सीट हाइट को लेकर ज़्यादा कोई परेशानी की बात इस बाइक पे नहीं है, मतलब लो हाइट के राइडर के लिए इस बाइक को ड्राइव करना बहुत ही ईजी होगा। साड़ी गार्ड आपको ऑलवेज इस बाइक पे अवेलेबल मिलेगा और 431 mm का रेयर टायर आपको रेयर में मिलता है। रेयर में भी आपको एलॉय व्हील्स मैट फिनिशिंग में मिलता है। जो लॉन्ग टूरिंग के शौकीन हो उसके लिए बाइक बहुत ही बढ़िया होने वाला है, क्योंकि सामान कैरी करने का कैरेजर आपको इस बाइक पे मिलेगा जो सीट के पीछे ही आपको मिलता है। सेल्फ और किक दोनों ही आपको इस बाइक पे मिलता है। सो, अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और हाँ, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि मेरा हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहले पहुंच जाए।
Bajaj CT hundred and ten X new updated model.